हेलो फ्रेंड्स, मैं Rekha Sharma the Rekha's gallery में लेके आई हूँ आज आपके लिए। तो मैं लेके आई हूँ आज आपके लिए रिच फाइबर, रिच प्रोटीन दाल, khadi masur daal, जो खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होती है। इसको आप वीक में वन से टू टाइम बनाकर खा सकते हैं और सभी को खिला सकते हैं। ये परफेक्ट वेट लॉस रेसिपी है। ये दाल आप बनाकर खाइए, आपका वेट लॉस होगा, बेस्ट फाइबर फूड है। तो चलिए देख लेते हैं उसके लिए क्या-क्या चाहिए हमें। ये ले लिए खड़ी अपनी उड़द की दाल, इसको मैंने अच्छे से बीन कर साफ़ कर ली है और इसमें बहुत सारे केमिकल लगे होते हैं, पाउडर केमिकल, तो उसको रगड़ कर आप दो से तीन बार उसको ज़रूर वॉश करें और धुलने के बाद इसको थोड़ी देर भिगो कर रख दें तो ये जल्दी पक जाएगी। तो चलिए, और इसके आगे यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च काट ली हैं, टमाटर बारीक बारीक काट लिया है, प्याज को काट लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है और हींग ले ली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये मेरा डेली यूज़ में होने वाला सरसों का तेल है, जिससे मैं पूरा खाना बनाती हूँ और सरसों का तेल सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, तो खाना आप सरसों के तेल पे ही बनाएं। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है जीरा और इसके तड़कने के बाद मैं यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। अपने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च इन सबको डाल डाल कर बारी बारी से अच्छा सा पका लूँगी, हल्का सा गोल्डन ब्राउन। बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, ओवर कुक नहीं करना है। अब जाएंगे मेरे सूखे मसाले। तो यहाँ पर मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और सॉल्ट डालूंगी, बट बाद में डालूंगी। तो इनको मिक्स करके अच्छे से पका लें धीमी धीमी आंच पर। और अब इसमें मिक्स करने की बारी आ गई दाल की। तो जो हमने भिगो कर रखी हुई थी अपनी दाल, वो इसमें डाल देंगे और फिर से एक बार इसको अच्छे से चला लेंगे और पानी डालकर पका लेंगे। हाँ, आप जो रेगुलर दाल जैसे बनाते हैं, इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी पड़ता है क्योंकि ये दाल गाढ़ी हो जाती है फूल कर। तो इसमें आप थोड़ा सा, और अगर आपको थिक चाहिए है तो आप कोई बात नहीं, अगर थिक नहीं चाहिए तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी ही डालें, अपनी इंचेस के हिसाब से डालें, टू इंच के बराबर इसमें पानी डालें आप, और सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। फिंगर की नाप से टू इंच के लिए आप इसको नाप कर पका लें, पानी डालें। और अब बारी आती है कुकर की विज़ल लगाने की। तो आप यहाँ पे दो से तीन विज़ल लगाकर पकाएं, क्योंकि ये थोड़ा सा टाइम लेती है, बट हमने भिगो दी थी तो ज़्यादा टाइम नहीं लेगी। फिर भी आप दो से तीन विज़ल लगाएं, आपके कुकर, प्रेशर कुकर के ऊपर है कि वो कितना टाइम लेता है। तो यहाँ पर मेरी तो दो विज़ल में दाल पक गई थी। तो ये देखिए, मैं प्रेशर कुकर का प्रेशर निकाल कर चेक करवा रही हूँ। ये देखिए, हमारी गाढ़ी सी दाल बनकर रेडी हो गई है और कितनी अच्छी लग रही है ना देखने में। वाह, मेरे यहाँ ये इतनी ऐसी ही थिक पसंद करी जाती है। अगर आपको पतली चाहिए हो तो थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा पानी डालें। तो यहाँ पर थोड़ा सा हरे धनिया के साथ में इसका गार्निश कर देंगे और बस देखने में तो बहुत अच्छी लगती है। मेरे बच्चों को ये दाल बहुत ज़्यादा पसंद है। ये दाल राइस वो बहुत प्यार से खाते हैं। तो चलिए फटाफट से अपने बच्चों के लिए निकाल लेती हूँ और आप भी अपने बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाइए। ये बहुत ही अच्छी होती है बच्चों के लिए, हेल्दी, उसके माइंड को ग्रो करेगी। तो आप ये बीन्स बनाकर बच्चों को ज़रूर से ज़रूर खिलाइए।
और सभी को खिलाइए, बच्चों को, बड़ों को। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। और मेरे वीडियो पर आकर अच्छे से वॉच करिए, अच्छे से मुझे मोटिवेट करिए। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लग रहे हों तो अच्छे अच्छे कमेंट करिए, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँ। तो फिर मिलती हूँ आपको अपने एक नेक्स्ट वीडियो के साथ में।